अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ प्रोग्राम HAMARY HAQOOQ के साथ मैं हूं हिना चौधरी। प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे विमेन राइट्स और जेंडर बेस्ड वायलेंस के हवाले से। पाकिस्तान में ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से बात की जाए तो कवानीन मौजूद हैं, उनको जहाँ पर हर फील्ड में उन्होंने अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया, वहीं पर कुछ मसाइल भी हैं। उन मसाइल के हल के लिए कानून नाफिज किए गए हैं। उन कवानीन पर हम बात करेंगे ख़वातीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कैसे किया जा सकता है और किन तरह के मसाइल का सामना करना पड़ता है उन्हें, जिसमें हम वर्क प्लेस हरासमेंट की बात कर लें, अर्ली फोर्स मैरिजेस की बात कर लें। ह्यूमन राइट वॉच की एक रिपोर्ट के मुताबिक इक्कीस फ़ीसद ख़वातीन की शादी अठारह साल से कम उम्र में करवा दी जाती है। इन मसाइल पर रोशनी डालने के साथ साथ ये चीज़ क्लियर करते चलें कि सिनफ़ी बुनियाद पर तशद्दुद सिर्फ ख़वातीन का मसला नहीं है, ये वो तमाम अफराद हैं सोसाइटी के जो किसी भी किस्म का वायलेंस फेस करें। इस वक्त टॉपिक्स पर बात करेंगे, हमारे साथ रेलिवेंट गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ आपसे सबसे पहले करवाते चलूँ। सबसे पहले मेरे सामने तशरीफ़ फरमाए ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा। Ma'am, thank you so much for joining us. She is a human right activist, women rights activist, supporter of gender equality and voice for gender based violence. Ma'am, thank you so much, आपने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। इनके साथ तशरीफ़ फरमा है नईम मिर्ज़ा साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर Aurat Foundation। सर, बहुत शुक्रिया, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट के तौर पर आप काम करते हैं और विमेन रिप्रेजेंटेशन इन पॉलिसी और डिसीजन मेकिंग आपका अहम रोल भी है उसमें। थैंक यू सो मच, आपने भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। इनके साथ तशरीफ़ फरमा है Rabia Hadi, director general child protection institute at ministry of human rights, social worker भी हैं, gender specialist with more than eighteen years of experience in human services और अपने डिफरेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ भी काम किया है। अगर हम इंसानी हकूक़ के हवाले से बात करें, बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। रिपोर्ट तैयार की है हमने कि अवाम में औरतों के हकूक़ के हवाले से और जेंडर बेस्ड वायलेंस के हवाले से कितनी आगाही है, आइए वो देखते हैं, फिर फर्दर डिस्कशन करते हैं।
हमारी जो फीमेल्स हैं वो अपनी साथ स्टडीज़ को कंटिन्यू नहीं कर सकती, या तो उनको जॉब प्रायोरिटी देनी पड़ती है या आपको स्टडी प्रायोरिटी, आप दोनों एक साथ नहीं कर सकते। मेल्स हैं उनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है as compare to females.
Private sectors में जो जॉब करती हैं लेडीज़, उनको बहुत से मसाइल का सामना है कि एक तो ऑफिस की टाइमिंग बहुत ज़्यादा होती है, जिस वजह से वो घर में टाइम बच्चों को बहुत कम दे पाते हैं, बच्चे बहुत इग्नोर हो जाते हैं। दूसरा, मैटरनिटी लीव वगैरह प्राइवेट सेक्टर्स में बहुत कम दी जाती है।
वो वाली जो टिपिकल सोच थी वो तब्दील हो गई है। अब ख़वातीन को चांस दिया जाता है। फैमिलीज़ जो होती हैं वो बड़ा इस हवाले से कंसर्न होती हैं कि जो फीमेल्स हैं वो कम एजुकेशन हासिल करें या उन जगहों पे ना जाएं जहाँ पर मर्द हजरात बहुत ज़्यादा होते हैं।
प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन वगैरह में आपके लिए कोई इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं होती।
इंश्योरेंस पॉलिसीज़ होनी चाहिए ताकि अगर किसी इदारे को कोई दो साल, पाँच साल, दस साल देती है एक ख़ातून और अपनी फैमिली को भी इग्नोर करती है, वहाँ टाइम देती है, तो उसके लिए कोई पॉलिसीज़ होनी चाहिए और गवर्नमेंट को चाहिए कि इसको बनाएं। लेडीज़ को हर चीज़ में इनकरेज किया जाता है कि नहीं आप ये नहीं कर सकती हैं, आप रहने दें, आपसे ये काम नहीं होगा, या और बहुत सारे इश्यूज आते हैं सामने कि जिनको फेस करना पड़ता है।
जब लोकल किसी भी कन्वेंस में आते हैं, हरासमेंट का इशू होता है। हमारी टाइमिंग मॉर्निंग टाइम में औरतों के लिए होनी चाहिए ताकि वो अपने घर और अपनी इन लॉज में दोनों चीज़ों को मेंटेन कर सके।
ये एक हमेशा से इशू रहा है कि हम जो है ना ख़वातीन की शायद जो है वो आगे आने से उनकी तरक्की से डरते हैं, लेकिन सबसे अच्छी जो ये बात है कि वक्त के साथ साथ ये एक तब्दीली आ रही है। पॉजिटिव तब्दीली हमेशा बहुत आहिस्तगी के साथ आती है। लोग जो है ना अपनी बच्चियों को बाहर भेजने से डरते हैं क्योंकि सोसाइटी से खौफजदा होते हैं कि हमारी बच्चियों को हरासमेंट का सामना ना हो, कोई बदतमीज़ी ना करे, कोई ऐसी बात ना करे।
ताहिरा साहब, सबसे पहले आपसे स्टार्ट करूंगी। जेंडर बेस्ड वायलेंस और ह्यूमन राइट्स हम बात करें, ये मसला इंसानी हकूक़ का है, किसी एक जेंडर का नहीं, जिसमें ट्रांसजेंडर कम्युनिटी भी है, माइनॉरिटी राइट्स भी हैं, चाइल्ड प्रोटेक्शन की बात करें तो इसको पहले डिफ्रेंशिएट कर दीजिएगा कि सिर्फ वुमेन राइट्स नहीं है जेंडर बेस्ड वायलेंस से मुराद।
मैं समझती हूँ अगर तशद्दुद की बात की जाए और हुकूक आपके प्रोग्राम का उन्वान है हमारे हुकूक, तो सबसे पहला हक तो ज़िंदा रहने का हक है। अब आइए आपके कि ये किस तरह डिफ्रेंशिएट करने की बात आपने आपने की। सबसे पहला हक सिनफी तशद्दुद के बारे में मैं समझती हूँ कि आदाद शुमार को सही करना।
बिल्कुल।
जब तक हमारे पास सही आगही नहीं होगी तो शऊर कैसे आएगा?
हम्म।
शऊर नहीं आएगा तो अमल कैसा होगा? जी हाँ, कवानीन तो मौजूद हैं और कुछ ऐसे कवानीन हैं ख़ास तौर पे सिनफी तशद्दुद के बारे में जो कि एक दूसरे से मुतसादिम हैं।
हम्म।
तो मसलन अगर एक तरफ कहा जा रहा है कि किसी बच्ची की शादी लड़कों की तरह 18 साल से पहले नहीं होनी चाहिए, तो दूसरी तरफ 16 बरस है, इजाज़त है कि लड़की की शादी 16 बरस में कर दो।
जी। हम्म।
और तीसरी तरफ लड़कियों की को रस्म रिवाज और रिवायात के तहत 12, 13, 14 बरस की उम्र में ना सिर्फ शादी कर दी जाती है बल्कि जबरी शादी कर दी जाती है, जबरी अगवा करके शादी कर दी जाती है, बदले सुलह में दे दिया जाता है। तो ये सब कुछ क्या है? ये ऐसा गडमिट हो गया है ख़वातीन का की, की सिनफी तशद्दुद के बारे में। और अभी तो हमने ट्रांसजेंडर्स की बात नहीं की, पीडब्ल्यूडीज़ की बात नहीं की, बच्चों और बच्चियों की बात नहीं की, अभी हम सिर्फ औरतों की बात कर रहे हैं।
ख़वातीन के हकूक़ की।
ये एक बहुत वसी तर मौजू है।
ख़वातीन के आलमी हकूक़ के हवाले से हम एक दिन मनाते हैं आ, लेकिन वो एक दिन नहीं हर दिन ही ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से मनाना चाहिए। सर आपकी तरफ आऊँगी। ताहिरा साहब ने एक बड़ा वैलिड पॉइंट रेज़ किया जिसमें हम सैलाब मुतासरीन ख़वातीन की बात करें, हामला ख़वातीन हैं, मेंटल इशूज़ हैं और वो सिर्फ ख़वातीन के लिए नहीं, पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ वहाँ पर मौजूद है, बच्चे हैं कि जिनको खसूसी तवज्जो की ज़रूरत है, तो हम कहीं ना कहीं वो भी इग्नोर कर देते हैं। तो मैडम ने वो पॉइंट भी रेज़ किया। आपसे सवाल ये है कि ख़वातीन के हकूक़ की इसलिए हम बात करते हैं क्योंकि जेंडर बेस्ड वायलेंस में ज़्यादा वल्नरेबल जो हमारा मेंबर है वो ख़वातीन है कि उनको डोमेस्टिक वायलेंस भी है। शायद अभी तो बहुत हालात ठीक है कि हम उनकी डिफरेंट रिप्रेजेंटेशन भी देखते हैं डिपार्टमेंट्स में, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में। It's not about quota system but they are working efficiently and with full confident और अपने घर वालों की सपोर्ट के साथ भी। लेकिन वहीं पे कुछ ख़वातीन हैं जो गाँव देहात में, फार फ्लंग एरियाज़ में अपने उनको मालूम ही नहीं है उनके हकूक़ हैं क्या। तो बुनियादी हमारी बात करने का मकसद सिर्फ यही होता है। तो I want you to add some comments on it कि ये जो हम कैंपेन की बात करते हैं women rights, first wave of feminism, second wave of feminism and third wave of feminism, तो ये आ, उनको मालूम होना चाहिए कि how it started.
अपनी पाकिस्तान की अगर बात करें तो यहाँ तो दूसरी वेव ऑफ फेमिनिज्म जो है वो वो उसे मैं ख़वातीन महाज़ अमल से ताबीर करता हूँ, जिसका आगाज़ 1980 से उन्नीस सौ तिरासी में उनका एक मतलब उसकी बुनियाद उन्नीस सौ अस्सी में रखी गई। उन्नीस सौ तिरासी में लाहौर में जो जुलूस निकाला ख़वातीन वकला के साथ, तो वो बारह फरवरी को वो फिर एक माइलस्टोन बन गया।
बिल्कुल। हम्म।
जो सिनफ़ी तशद्दुद की बात आप कर रहे हैं, जो आपका सवाल था ताहिरा से, मेरा ख़्याल है सिनफ़ी तशद्दुद तो सिर्फ़ औरत से होता है, बच्चियों से होता है, और या फिर ट्रांसजेंडर है और लड़कों से आप कह लें, बच्चों से। मर्द से तारीख़ में जिन्स की बुनियाद पे, सिनफ़ की बुनियाद पे तशद्दुद नहीं हुआ, सिर्फ औरत से हुआ।
छोटे बच्चों से हम रेशो सुनते हैं। हम्म।
और और कोई मैच नहीं है, यानी कोई आपस में मुकाबला नहीं है।
एग्जैक्टली।
सिनफ़ी जो बराबरी है वो उसमें हम कर लेते हैं एक बहस कि ये मर्द के भी हकूक़ हैं, ये औरत के, लेकिन सिनफ़ी तशद्दुद और सिनफ़ी इम्तियाज़ जो है वो तारीख़ में सिर्फ औरत से बरता गया।
हम्म। ठीक है सर।
ये ये क्लैरिटी है जी।
रबिया आपकी तरफ आऊँगी मैं। आ, ये बात करना बहुत ज़रूरी है कि मसाइल क्या हैं पाकिस्तानी ख़वातीन के। You are a woman, you are representing as a woman, आप मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स के साथ भी एसोसिएटेड हैं, चाइल्ड प्रोटेक्शन पे बात करती हैं। अगर मैं आप आपके पर्सनल एक्सपीरियंस से रिलेट करते हुए सवाल पूछूं कि ख़वातीन के मसाइल हैं क्या?
जो अभी पहली चीज़ जो इन्होंने बताई कि एक तो तहरीक के हवाले से, तो मैं समझती हूँ कि जो ख़वातीन इस वक्त डिफरेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के अंदर हैं या इवन पार्लियामान के अंदर हैं, वो भी एक मूवमेंट चला रही हैं और एक स्ट्रगल है। और ये अच्छा इनिशिएटिव था कि ख़वातीन को कम अज़ कम डिसीजन मेकिंग पोजीशन से बिठाया गया, लेकिन within the institution there is a struggle. वो डिफरेंट राइट्स के लिए विद इन इंस्टीट्यूशंस मूवमेंट चला रही हैं, जो कि हुकूमत ने खलूस नीयत से या इंटरनेशनल कमिटमेंट्स के साथ गाहे बगाहे बनाए, चाहे वो वुमेन राइट्स के हवाले से थे, सर्विस डिलीवरी के इदारे, चाहे वो चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से हैं, चाहे वो ट्रांसजेंडर के हवाले से हैं।
हम्म।
इसमें यहाँ ये बात करना बहुत अहम है कि इदारे हमने बनाए और अच्छी नीयत से बनाए, क्योंकि सरकार का ये डोमेन नहीं रहा और ये फ़र्स्ट टाइम है तो वहाँ टीदिंग इश्यूज़ हैं क्योंकि उसकी प्रॉपर प्लानिंग नहीं। जो ये लोग हैं जो चाइल्ड प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन स्पेशलिस्ट हैं या बच्चों के हवाले से या नफ्सियाती मसाइल के हवाले से, वो वहाँ उन इदारों में प्लेसमेंट होना, उनकी रिक्रूटमेंट, क्योंकि अमूमन जब सरकार में रिक्रूटमेंट्स होती हैं एक सेट पैटर्न्स के साथ होती हैं कि हमें एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ चाहिए, हमें नायब कासिद चाहिए, लेकिन these institutions required special positions.
हम्म हम्म।
दूसरी चीज़ कि जब हम प्लानिंग की सतह पर जाते हैं और सरकारी उसमें जाते हैं तो वहाँ एक सेट एनवायरनमेंट है कि हमें ये डिसीजन सब पे अप्लाई कर देना, लेकिन सर्विस डिलीवरी इदारों के लिए वो प्लानिंग एप्लीकेबल नहीं होती उस तरह से, क्योंकि नए इदारे जब इस्टेब्लिश होते हैं तो उनकी रिक्वायरमेंट है हायरिंग की भी उनकी रिक्वायरमेंट है, परचेज़ की भी, वो सारा कुछ।
हम्म।
तो जब ऑस्टेरिटी कमेटी या उसके मेजर्स आते हैं तो वो आपके लिए एक सेट बैक होते हैं कि आप ये नहीं कर सकते, बार है ना।
हम्म।
लेकिन आपको ये रियलाइज़ करना है कि बच्चा अगर प्रॉब्लम में है या वो किसी वायलेंस का शिकार है तो वो ये इंतज़ार नहीं करेगा कि ये कब बनेगा।
हम्म। हम्म।
उसमें वो बच्चा या तो पूरा क्रिमिनल बन जाएगा या पूरा ड्रग एडिक्ट हो जाएगा, जब तक कि हमें उसको फ़ौरन से रीयूनिफाई नहीं करना या रिहेबिलिटेट नहीं।
हम्म। हम्म।
This these are my experience which we are facing. जी।
बिल्कुल ताहिर साहब, इसी जवाब में से सवाल ये है, आगाही बहुत ज़रूरी है, चाहे वो बच्चों के हकूक़ की बात है, चाइल्ड अब्यूज़ की रेशो बहुत ज़्यादा, आइदर they are mail और फीमेल। अगर बच्चों को मालूम नहीं होगा कि हमने यहाँ जाकर ये हमारा लिमिट पॉइंट है, हमने अपने पेरेंट्स को बताना है, क्योंकि बच्चे अपने माँ बाप को घर में बताएंगे या हमें टीचर को बताना है स्कूल कॉलेज में। और उसके बाद ख़वातीन के साथ भी ये मसला है, यानी now where to go एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जो ख़वातीन को हरासमेंट ऑफिस में फेस करनी पड़ती है या फिर घर में डोमेस्टिक वायलेंस की बात करें, उनके लिए एक सबसे बड़ा सेटबैक ये होता है, वो ये सवाल सोचती हैं, शायद चुप कर जाती हैं इसकी बुनियाद पे कि वेयर टू गो now, किसको बताया जाए और क्या इस मसले का हल निकल आएगा।
मैं समझती हूँ कि दो तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं हुकूमत के लिए, सरकार के लिए, चाहे मरकज़ी हो या सूबाई हो या ज़िले सतह पर मकामी हुकूमतें हों, बहुत ज़रूरी है कि मिलजुल कर काम करें। हम जब तक आपस में मिलकर सिविल सोसाइटी और हुकूमती इदारे, मसलन वज़ारत इंसानी हकूक़, National Commission on the Status of Women, National Commission for Human Rights, National Commission for Child Rights, National Commission for Minority Rights, Transgender Rights, People Living with Disabilities Rights वगैरह वगैरह, इन तमाम सरकारी इदारों और तंजीमों के साथ साथ गैर सरकारी इदारों और तंजीमों को साथ लेकर चलना होगा। और ये सिर्फ किसी की ईमा पर नहीं या किसी की पसंद या नापसंदीदगी पर नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन रियासत होने के की वजह से के नाते ये फ़र्ज़ भी बनता है रियासत का कि सिविल सोसाइटी को साथ लेकर चले, सिविल सोसाइटी के की तंजीमों और इदारों और एक्टिविस्ट को साथ लेकर चले।
हम्म। बिल्कुल।
क्यों? अब इसका जवाब आपके सवाल क्या है कि जहाँ पे इदारे बनाने हैं रियासत ने, मसलन वुमेंस क्राइसिस शेल्टर, कि जो ख़वातीन तशद्दुद का शिकार हैं और अपने घर में नहीं रह सकती, चाहे वो उनका उनके वालिदैन का घर हो या उनके शौहर का घर हो या उनका अपना कोई और घर हो, नहीं रह सकती, तो उनके लिए शेल्टर बनाना, क्राइसिस शेल्टर बनाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन वहाँ पर आगही फैलाना, एक खातून को पता कैसे चलेगा कि उसको ये रोज़ रोज़ाना रात की मार पीट बर्दाश्त नहीं करनी ज़रूरी।
हम्म।
उसके लिए कोई क्राइसिस सेंटर, कोई शेल्टर, कोई कोई वकील, कोई साइकाइट्रिस्ट, कोई कोई ट्रॉमा काउंसलर, कोई मौजूद हैं, ये सारी सहूलियात मौजूद हैं, तो यहाँ पर गैर सरकारी तंजीमें आती हैं और मिलकर काम करना होगा।
हम्म।
किसी एक के करने का काम ये इतना वसी है। अगर पिचासी फ़ीसद पाकिस्तानी ख़वातीन और बच्चियाँ तशद्दुद का शिकार हैं, जो कि हैं, तो फिर कोई भी हुकूमत अकेला ये काम नहीं कर सकती और कोई भी गैर सरकारी तंजीम अकेली ये काम नहीं कर सकती।
हम्म। सबको मिल के करना है ये काम। हम्म। बिल्कुल। नईम साहब, हम अगर दुनिया की बात करें और जो जेंडर बेस्ड वायलेंस है, तो कौन से वाक़यात सुनने में आते हैं, ऐसी रिपोर्ट्स जो हमने अक्सर सुनी है कि चाहे वो, क्योंकि हम जेंडर बेस्ड वायलेंस की बात करें तो उसमें सिर्फ ख़वातीन नहीं हैं, उसमें बच्चे भी हैं, उसमें माइनॉरिटीज़ हैं, उसमें ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है, तो हज़ारों वाक़यात सुनने में आते हैं। तो I want you to mention few forms of gender based violence.
Gender based is a problem with men, लेकिन उसकी सज़ा औरत को मिलती है। हमारे इलाके में जो है वो गैरत के नाम पर कत्ल जो है, या गैरत के नाम पर, नाम निहाद गैरत के नाम पर गैरत जो है वो बहुत अनएक्सप्लेन्ड, नाकाबिल बयान चीज़ है।
हम्म, बिल्कुल। ऑनर किलिंग।
एनीवे, तो मैं ये कहता था कि दुनिया भर में डोमेस्टिक वायलेंस का बड़ा इशू है।
बिल्कुल।
देखें आप, हम ड्रामे देखते हैं, ये जब सिगरेट पीते हैं तो आता है जी सिगरेट पीना मना है औरत, लेकिन वायलेंस दिखाते हैं तो वहाँ छोटा सा लगा देना जी कि औरत पर हाथ उठाना जुर्म है,
हम्म।
बस चला जाए एक सेकंड के लिए आ जाए।
वेरी राइट।
और वैसे जो हैं मुख्तलिफ अदारे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ आपके इंसानी हकूक़ है या कमीशन है, ये पब्लिक सर्विस सर्विस मैसेजेस दें ना। आपने सारे ये जबरी शादी, आपकी सवारा वनी, आपके रैप, अच्छा गैंग रेप को यहाँ पर भी दहशत गर्दी के ज़ुमरे में लाया गया है रेप को। मैं तो समझता हूँ कि औरत के ख़िलाफ़ तशद्दुद सकाफ़ती कल्चरल टेरनी है, कल्चरल टेररिज्म है औरतों के ख़िलाफ़, और ये जिस स्केल पे हो रहा है, ये कोविड के ज़माने में भी हुआ। देखा हो,
जो बात आपने की कि आगाही ज़रूरी है और प्रोग्राम जैसे मैसेजेस होने चाहिए, तो हमारा मकसद यहाँ बैठने का यही था।
हाँ, मैसेजेस बहुत ज़रूरी हैं और निसाब में लाने ज़रूरी हैं, निसाब में लाने के ज़रूरी, मदरसे के निसाब में लाने ज़रूरी हैं, शुरू से करना पड़ेगा।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल सिलेबस पार्ट ऑफ सिलेबस होना चाहिए। हम्म हम्म। रबिया कुछ ऐड भी करना चाह रही है, लेकिन उससे पहले आपसे सवाल ये है कि वायलेंस, ये जो तशद्दुद है, ये किसी एक जेंडर के साथ एसोसिएट नहीं कर सकते हम, तो do you agree?
Yes I agree, लेकिन वही जैसे नईम साहब ने कहा कि जब आप देखते हैं ख़वातीन उसका ज़्यादा शिकार रहीं, और फिर अगर पी डब्ल्यू डीज़ में देखें तो उनमें भी ख़वातीन बच जो है छोटी बच्चियां हैं उनके साथ डाउन सिंड्रोम बच्ची रेप होती है, हर हर दूसरे दिन प्रेग्नेंट होती है, and there lot of cases, लेकिन वो तो लाइमलाइट में नहीं आते जो आपके स्लम्स में।
Hmm
As a child protection institute we came across transgender बच्चा और ब, जो है वो वो हमारे पास आया और देर वाज अ डिबेट कि ये बच्ची है या बच्चा है, कहाँ रखना है, you know that's institution within institution एक तो वो जो आप निसाब की
hmm hmm तो do you people also treat with psychological impact of this kind of violence?
Yes, और ये मैं आपसे कह रही हूँ कि चैलेंज, और जो नईम साहब ने एक बात की कि सिलेबस में इंक्लूड करने की बहुत ज़रूरत है।
Ji ji
जो स्टाफ हम हायर कर रहे हैं ना वो इसी एकेडमिक प्रोसेस से आता है, उनकी भी आगाही नहीं है, उसको अपडेट करने की बड़ी ज़रूरत है।
हाँ।
They are not aware कि इनके साथ डील कैसे करना है।
हम्म
सो, आप ज़ाहिर है रिक्रूटमेंट तो रॉ ही आप लेकर आते हैं, वहाँ पर भी आपको करने की ज़रूरत है। और आई फुली एग्री जी कि इट्स मोस्ट वल्नरेबल जो है बच्चे और औरतें, बच्चियाँ और औरतें, और उसमें ट्रांस बच्चे और बच्चियाँ भी इस वक्त शामिल हैं।
हम्म अच्छा, आप आप कुछ ऐड भी करना चाह रही हैं, लेकिन उससे एक सवाल भी आपके लिए, how to eliminate, how to eradicate this element from the society?
जी।
हम ये नहीं कह सकते कि हम रात को सोएं और सुबह उठें और ये सब चीज़ें ख़त्म हो जाएं, तशद्दुद का नामो निशान दुनिया से मिट जाए। हम ख्वाहिश कर सकते हैं, लेकिन what are the steps जो हम ले सकते हैं इंडिविजुअली?
बहुत छोटी छोटी चीज़ें हम कर सकते हैं, जैसा कि नईम साहब के साथ मैं बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ और रबिया साहिबा के साथ भी, कि छोटी छोटी चीज़ें करने की ज़रूरत है। हमें हमें दुनिया फ़तह नहीं करनी, हमें छोटे, मसलन इन्होंने कहा कि घर घर को के ऊपर तवज्जो दी जाए, फोकस किया जाए। मैं समझती हूँ कि सबसे ज़्यादा हमें तालीम पर फोकस करना है। हमारा जो निसाब है वो बहुत एहतराम के साथ बद से बदतर होता चला जा रहा है। अब देखिए, छोटी सी चीज़ है कि ये जो सिंगल नेशनल करिकुलम आया था कुछ पिछले साल, उसमें उसकी मैं बुराई करूँगी इसलिए कि जो जो तस्वीरें हैं उसमें तमाम औरतें और बच्चियां एक सानवी हैसियत, एक घरेलू ख़वातीन की हैसियत से, लड़का स्कूल जा रहा है, लड़की स्कूल नहीं जा रही, औरत घरेलू काम कर रही है, मर्द बाहर का काम कर रहा है।
हम्म
तो ये क्या हम बताने की कोशिश कर रहे हैं? मर्द की हाकमियत, मर्द की फ़ौक़ियत, और फिर वो तशद्दुद में जाके ट्रांसलेट होता है।
हम्म हम्म
कहना यह है कि सिर्फ जिस्मानी तशद्दुद तशद्दुद नहीं होता।
बिल्कुल।
ज़हनी तशद्दुद भी होता है।
ऐसा ही।
गाली गलोच, सारा वक्त नीचा दिखाना, उसको, उसकी तजलील करना औरतों की और बच्चियों की और ट्रांसजेंडर्स की और पीडब्ल्यूडीज़ की, ये भी एक तशद्दुद का, माली तशद्दुद, हर तरह के के तशद्दुद औरतें बर्दाश्त करती हैं। पिचासी फ़ीसद पाकिस्तानी औरतें और बच्चियाँ और ट्रांसजेंडर्स अगर किसी किसी शक्ल में तशद्दुद का शिकार हैं तो हमें तो चौंक जाना चाहिए, ये एक लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए हमारे लिए कि हम किस तरफ जा रहे हैं।
रबिया, आपसे जाते जाते एक आखिरी सवाल, एक सजेशन के तौर पे जो वुमेन रिप्रेजेंटेशन है, जेंडर बेस्ड वायलेंस की बात करें, हम कैसे इन मसाइल का हल निकाल सकते हैं?
मेरे ख़्याल में जो काफ़ी बातें हुई, बहुत सी चीज़ें हम पहले कर चुके हैं, जैसे national policy frameworks federal level पर हमारे पास होने चाहिए। मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स जो है उनके इख्तियार में भी है। हम वायलेंस अगेंस्ट वुमेन की policy it should be strictly implemented और उसको कंट्रोल किया जाए एट the federal level, सूबों को बाउंड किया जाए। जैसे ताहिरा आपा ने कहा कि एक जगह पे 18 साल कानून में उम्र, एक में 16 साल है और आप प्रोविज़न देते रहें, उसको करें बाइंडिंग कि इंटरनेशनल कमिटमेंट आपकी क्या है। आपकी जो इस वक्त 18 साल अगर शनाख्ती कार्ड में उम्र है तो बस 18 साल मैरिज के कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट है उसमें रखें और वो स्ट्रिक्ट फ्रेमवर्क जो है पॉलिसी सूबों पर अप्लाई की जाए।
ठीक है।
और जो हमारे फेडरल कैपिटल है इसकी मेट्रोपॉलिटन पुलिस होनी चाहिए।
हम्म
जे आप प्रोटोकॉल पे होंगे या एग्जैक्टली
एक सस्टेनेबल पॉलिसी उसकी ज़रूरत है।
जी।
पुलिस की अपनी अपनी लिमिटेशन।
Thank you thank you so much Rabia, आपका बहुत शुक्रिया।
Thank you.
नईम साहब आपका शुक्रिया, ताहिर साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने भी टाइम दिया। नाज़रीन, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स और जब हम कवानीन के हवाले से बात करते हैं कि क्या इनिशिएटिव्स लॉन्च किए जेंडर बेस्ड वायलेंस के लिए, इस हवाले से नज़र डालते हैं।
हमने प्रोटेक्शन अगेंस्ट हरासमेंट के ऊपर रिसेंटली अभी एक अमेंडमेंट एक्ट लेके आए हैं, जिसमें हमने इसकी डेफिनेशन के और स्कोप को बढ़ा दिया है। इसमें और बहुत सारे दूसरे प्रोफेशन शामिल कर दिए हैं। फिर इसके साथ साथ रेप को एड्रेस करने के लिए दो significant legislation criminal law amendment act जो है 2021 के अंदर और फिर उसके साथ साथ हमारा anti rape investigation and trial act जो है वो 2021 के अंदर हम लेके आए हैं, जिसमें इसके प्रोसीजर को हमने कॉम्प्रिहेंसिवली एड्रेस किया है कि कैसे इसके जो है वो इशू को अब इन्वेस्टिगेशन इसमें की जाएगी और कौन कौन सी और दूसरी चीज़ों को देखा जाएगा ताकि विक्टिम को जल्दी और फौरी इंसाफ मिल सके। इसके साथ साथ फिर हमने legal aid justice authority act 2020 के अंदर एक बनाया, जिसके तहत हमने फिर लीगल एड जस्टिस अथॉरिटी का क़याम अमल में लाया गया और इसके ज़रिए हम कानूनी और माली इमदाद जो है वो विक्टिम्स को प्रोवाइड करते हैं। फिर उसके साथ साथ जो एक और अहम कानून है वो enforcement of women's property rights act है, जो 2020 के अंदर आया, जिसमें हमने ख़वातीन को वरासत के अंदर उनका हक दिलाने के लिए बहुत ही अहम इकदाम किए हैं, जिसको अब फेडरल ओम्बुड्स पर्सन के थ्रू जो हमारा फॉस्फा है उसके थ्रू इसकी इम्प्लीमेंटेशन अब की जा रही है ताकि लोग ख़वातीन के जो प्रॉपर्टी राइट्स हैं उनको इंश्योर किया जाए। फिर अगर डोमेस्टिक वायलेंस की बात करें तो डोमेस्टिक वायलेंस बिल इस वक्त मिनिस्ट्री ने बनाया हुआ है, जो कि इन प्रोसेस है पार्लियामेंट में हमने उसको पेश कर दिया था। उस पार्लियामेंट के पास है ये बिल, इसकी फ्यूचर जो है वो आगे काम इसके ऊपर होगा। लेकिन फेडरल सतह पे पार्लियामेंट के पास है, लेकिन सूबों की सतह पे ये बात देखने की ज़रूरत है कि तमाम सूबों के अंदर वायलेंस अगेंस्ट वुमेन के ऊपर एक कॉम्प्रिहेंसिव लेजिस्लेशन हो चुकी है, जिसको तमाम डिपार्टमेंट के साथ मिलकर इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। सूबे एटीनथ अमेंडमेंट के बाद आप इंडिपेंडेंट हैं, वो अपनी मर्ज़ी और ज़रूरत के मुताबिक पॉलिसी और लॉज जो है वो बना सकते हैं। फिर फेडरल लेवल के ऊपर हमने एक सिग्निफिकेंट अगर प्लान और पॉलिसी की बात की जाए तो National Action Plan on Human Rights हमने बनाया हुआ है, जिसको रिसेंटली हमने रिवाइज़ किया है ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर, दो हज़ार सोलह के अंदर हमने ये प्लान बनाया था। इसके अंदर भी इसका थीमेटिक एरिया टू जो है वो जेंडर बेस्ड वायलेंस के ऊपर मुख्तलिफ इंटरवेंशन जो है वो प्रपोज करता है। फिर हमारा ह्यूमन राइट्स पॉलिसी फ्रेमवर्क भी इस वक्त इन प्रोग्रेस है, इसके अंदर भी डोमेस्टिक वायलेंस और ख़वातीन के राइट्स के हवाले से बात की गई है। फिर हमारा Model Policy on Violence Against Women जो है वो भी हम नेशनल लेवल पे एक बना रहे हैं, वो भी इन प्रोसेस है। इसमें भी हम सूबों के लिए भी रिकमेंडेशन और प्रपोज करेंगे मुख्तलिफ इंटरवेंशन जो कि सूबे अपनी ज़रूरत के मुताबिक इसको अडॉप्ट कर सकते हैं। फिर हमारे पास इंटर प्रोविंशियल मिनिस्टेरियल अगर ग्रुप की बात करें, एक ऐसा फोरम है जिसमें सूबे और वफाकी हुकूमत मिल के ख़वातीन के राइट्स के ऊपर बात करते हैं और उसके अंदर जो भी पॉलिसी लेजिस्लेटिव मेजर्स लिए जाने हैं डिपार्टमेंट से वो प्रपोज करते हैं। फिर हमारे पास सबसे बड़ा landmark decision in the recent past gender policy framework है, which was launched by the Ministry of Planning and Development Reforms। ये भी एक कॉम्प्रीहेंसिव डॉक्यूमेंट है। फिर सीडा कन्वेंशन हमने रेटिफाई किया हुआ है, चूँकि being a party of this convention government जो है वो सूबों के साथ मिलकर बहुत अहम इकदाम कर रही है। हमने सूबों के अंदर सीडा कमेटीज़ बनाई हुई हैं जो कि फेडरल गवर्नमेंट उनको फैसिलिटेट करती है कि किस तरह उन्होंने अपने कवानीन और पॉलिसी को रिव्यू करना है ताकि उसको वुमेन फ्रेंडली बनाया जा सके। फिर हमारा एक और लैंडमार्क इनिशिएटिव है जो कि Action Plan on Business and Human Rights है। इसके अंदर भी हमने डिस्क्रिमिनेशन है ख़वातीन के साथ बिजनेस के अंदर और फिर हरासमेंट का इशू है बिजनेस एक्टिविटीज़ के अंदर जितनी ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है तो उनमें हमने ख़वातीन को भी एड्रेस किया है। फिर अगर देखा जाए तो रिड्रेसल मैकेनिज़्म एक अहम मेरा ख्याल फोरम है, मुख्तलिफ हमें जो प्रोवाइड करता है कि अगर ख़वातीन के साथ कोई डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार हो जाती हैं तो कौन से ऐसे फोरम्स अवेलेबल हैं जहाँ पे उनकी दादरसी हो सकती है। सबसे पहले मैं जिक्र करूँगा कि इंडिपेंडेंट कमीशन इस वक्त काम कर रहे हैं फेडरल और सूबों में ख़वातीन के ऊपर भी, और ह्यूमन राइट्स का जनरल कमीशन भी काम कर रहा है, बच्चों के हवाले से भी काम कर रहा है। और ख़वातीन के जो कमीशन है उनका बेसिक पर्पज़ यही है कि टू मॉनिटर करना women's right situation in the countries, और अगर उनके पास कोई कंप्लेंट्स आती है तो वो उसको भी रिड्रेस करते हैं। उसके साथ साथ फिर हमने फेडरल लेवल पे ह्यूमन राइट्स कंप्लेंट सेल भी इस्टेब्लिश किया था। फिर उसके साथ साथ हमारी एक हेल्पलाइन वन ज़ीरो डबल नाइन काम कर रही है, सिमिलर हेल्पलाइन सूबों की सतह पे भी काम कर रही है, जहाँ पे कोई भी जो है वो विक्टिम लीगल और सोशल साइकोलॉजिकल जो वहाँ पे हेल्प ले सकता है। फिर हमारे पास हमने जेंडर प्रोटेक्शन यूनिट इस्टेब्लिश किए हुए हैं मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन के अंदर। फिर हमारे पास अगर देखा जाए तो वुमेन पार्लियामेंट्री कोकस का एक बहुत बड़ा पार्लियामेंट के अंदर फोरम मौजूद है जो ख़वातीन के राइट्स की बात करता है। फिर हमारे वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर जो हमने डेवोल्यूशन से पहले ट्वेंटी सिक्स इस्टेब्लिश किए थे पूरे पाकिस्तान में, तो डेवोल्यूशन के बाद वो सूबों को ट्रांसफ़र हो गए। उसका एक सेंटर इस्लामाबाद के अंदर Shaheed Benazir Bhutto centre for women protection काम कर रहा है, जिसके अंदर फैमिली प्रोटेक्शन सेंटर भी है, जहाँ पे ख़वातीन को कानूनी इमदाद दी जाती है, साइकोलॉजिकल इशूज़ जो है वो डील किए जाते हैं और उनको अगर कोई स्टे की ज़रूरत हो तो बवक्त ज़रूरत उनको स्टे वहाँ पर दिया जाता है और फिर रिहेबिलिटेट किया जाता है। सिमिलर स्ट्रक्चर जो है वो सूबों के अंदर भी दारुल अमान, पनाह और दूसरे इदारों के नाम से कायम कर रहे हैं। फिर हमारा एक women in distress and detention fund भी हमने फेडरल लेवल पे इस्टेब्लिश किया हुआ है, जिसके ज़रिए माली इमदाद की जाती है victims of women rights violation. फिर उसके अलावा अगर हम देखें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के अंदर ह्यूमन राइट्स सेल्स इस्टेब्लिश हो चुके हैं, वहाँ पर कोई भी विक्टिम जो है वो अपनी कंप्लेंट भेज सकता है। और इसके साथ साथ हमारी पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटीज़ भी काम कर रही हैं, जो कि वुमेंस राइट इशूज़ को वहाँ पर उठाया जाता है। उनके ऊपर अगर कोई लेजिस्लेशन की ज़रूरत है, कहीं नया कानून बनना है, कहीं अमेंडमेंट होनी है, किसी पॉलिसी के अंदर अमेंडमेंट की ज़रूरत है या नया प्लान और पॉलिसी बनना है, तो वो भी फैसिलिटेट करते हैं।
प्रोग्राम से मुझे इजाज़त दीजिएगा, इंशाअल्लाह अगले वीकेंड आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।